हाई फ्रेंड तो कैसे हैं आप एक पर फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल रोशन मिस्रासर मैथमेटिक्स पर और एक पर फिर से स्वागत है टाइम एंड वर्क के इस सेशन में दोस्तो यह मेरा चौथा पार्ट है इससे पहले हमने तीन पार्ट देखा है तीन पार्ट आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कुछ अलग टाइप का कुश्चन ज्यूकि हम पिछले तीन पार्ट में पढ़े हैं उससे थोड़ा अलग ठीक है तो दिखते हैं कुश्चन क्या सब है फर्स्ट कुश्चन है A and B can complete a work in 5 days if A work twice as efficiently as he actually did and B work one third efficiently as he actually did then the work would have been completed in 3 days A alone can complete the work in how many days दिखिए कुश्चन कह रहा है कि A और B जब दोनों मिल जाते हैं किसी काम को करने में तो दोनों मिल करके उस काम को 5 दिन में कर सकते हैं यानि A का B efficiency 5 दिन तक B का B efficiency 5 दिन तक काम करेगा तो काम हो जाएगा complete तो यहां से भी यह क्या मिल रहा है हमको total unit work मिलेगा इफ A work twice as efficiently as he actually did अगर A दोनों efficiency से काम करे और B work one third efficiently as he actually did तो B अपने one third efficiency से काम करे कहने का मतलब है A अपना दोनों efficiency दिखाए और B अपना one third efficiency दिखाए तो इस condition में then the work would have been completed in three days यानि कितना दिन में काम complete हो जाता है तीन दिनों में तो यहां भी work complete हो रहा है और यहां भी work complete हो रहा है total unit work, total unit work, ठीक है फिर पूछ रहा है A alone can complete the work in how many days यह अकेला इस काम को कितने दिनों में कर सकते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं कि A और B दोनों मिलकर के पांच दिन करता है यानि हम इसको कह सकते हैं पांच दिन तक A का efficiency काम लाया और पांच दिन तक B का efficiency ठीक है? तो काम हो गया complete और तीन दुनी छे दिन तक A का काम करेगा तीन दिन तक 2A हुआ तो टोटल हुआ 6A और तीन दिन तक 1 थर्ड B होगा तो B अकेला हो गया तो इससे हमें क्या मालूम चला कि 6A माइनस 5A is equal to A and 5B minus B is equal to 4B तो A और B का जो efficiency आया वो आया है हमें 4 is to 1 का 4 is to 1 का ठीक है? तो टोटल वर्क यूनीट टोटल यूनीट वर्क हमें पता करना है पहले क्योंकि A का efficiency हमें मालूम चल चुका है 4 है और टोटल यूनीट वर्क में डिवाइड करेंगे तो आंसर आयेगा A का time चीक है? अब टोटल यूनीट वर्क हम कहां से लाते हैं? तो बस यहां से ले आओ, चाहे यहां से ले आओ यहां भी काम खतम है, यहां भी काम खतम है देखो ऐसा करते हैं 5 दिन तक A का काम तो 4-4 यूनीट से 5 और 5 दिन तक B का काम तो एक-एक यूनीट से 5 तो 20-5 मिलके हो गया 25 यूनीट वर्क और 4 के efficiency से अगर 25 यूनीट वर्क करेगा तो 25 बटे 4 दिन लगेगा आंसर होगा 6 पुर्नाग 1 बटे 4 दिन समझ रहे हैं बात? ठीक है? पांच दिन तक A का efficiency काम किया पांच दिन तक B का efficiency काम किया तो टोटल यूनीट वर्क हो गया मेरा 5A प्लस 5B यहां से हम निकाल लिए A का efficiency ये 4 तो 5 गुना 4 पांचों का 20 और 5 गुना 1 पांच या यहां से निकाल लिए तो 4 प्लस 1 4 प्लस 1 5 इंटो 5 यानि 25 टोटल यूनीट पर खुआ मेरा खिक है? चलिए तो यह थोड़ा अलट टाइप का question था फिर बढ़ते हम लोग next question के तरफ next question है मेरा A प्लस B can complete a work in 8 days but if A and B work twice and one-third of their respective efficiency काहने का वही मतलब है कि A और B दोनों मिलकर के 8 दिन काम करेगा तो हम लिख सकते 8 दिन तक A का efficiency और 8 दिन तक B का efficiency काम करेगा तो काम खतम हो जाता है but A and B work twice and one-third यानि दो गुना A अपना काम करता है और one-third B अपना काम करता है ठीक है? In how many days A alone can complete the work तो A अकेला उस काम को कितने दिनों में complete कर लेगा बस हम इसे solve करते है 12 A 12 A 12 A माइनस 8 A यानि हो गया मेरा 4 A and इसको अगर multiply करते हैं तो 8 B माइनस 2 B 2 B आ जाए गई इसको multiply करते हैं 8 B माइनस 2 B is equal to 6 B तो A और B का efficiency आ गया हमें 3 is to 2 6 इधर आएगा 2 इधर आएगा 3 is to 2 बस हमें क्या देखना है total unit work तो हम ऐसा करते हैं 8 तीया 24 हो गया और 8 दुनी 16 हो गया यानि 8 हाट कॉमन है तो 8 पंचे 40 हो गया total unit work और question हमसे पूछ रहा है क्या कि how many days A alone can complete the work तो 3 के हिसाब से अगर 40 unit work करना होगा तो 40 बटे 3 दिन लगेगा time ठीक है चलिए समझ में आ रहा है आप लोगों को बढ़ते हैं फिर next question की तरफ next question है A started work and left working 4 days B finished the remaining work in next 18 days कहने का क्या मतलब है कि जब A start किया काम और 4 दिन तक काम छोड़ दिया तो हम इसको लिख सकते हैं कि 4 A 4 दिन तक A का efficiency काम हुआ और B finished the remaining work in next 18 days अब जो बचा हुआ काम है उसमें B का कितना दिन तक काम लगा 18 दिन तक efficiency काम किया तो काम हो गया complete यानि यहां से total unit work है ठीक फिर है the remaining work in next 18 days ठीक है आगे बढ़ते है had A left the work after working for 6 days अगर 6 दिन के बाद एक काम छोड़ता छे दिन के बाद एक काम छोड़ता ठीक है the B would have finished the remaining work in next 12 days अब बचे हुए काम को B कितना दिन में कर लेता है 12 दिन में कर लेता तो यहां भी काम खतम हो रहा यहां भी काम खतम हो रहा दोनों है बराबर और जब दोनों बराबर है तो 6 A माइनस 4 A 2 A and 18 B माइनस 12 B आरा मेरा 6 B तो रेशियो A और B के एफिसेंसी का रेशियो हमें पता चल गया 3 is to 1 अब टोटल यूनिट वर्क गीनेंगे टोटल यूनिट वर्क कितना है आफ्टर वर्किंग 6 देस ठीक है देन find in how many days A and B alone can complete the work तो A का एफिसेंसी पता चल गया है B का एफिसेंसी पता चल गया है और टोटल यूनिट वर्क अगर हमें पता चल जा है तो A कितना दिन में काम को अकेला कर सकता है B कितना दिन में काम को अकेला कर सकता है वो हम आसानी से निकाल सकते है तो चलिए टोटल यूनिट वर्क हम या तो यहां से गिल ले या यहां से गिल ले कहीं से भी हम गिल सकते है देखिए 4 इंटु 3 12 and 18 इंटु 1 18 दोनों मिल करके कितना हो जारा 30 या 6 इंटु 6 इंटु 3 18 12 इंटु 1 12 एड कर लिए तो आगया 30 अब अकेला कितना दिन में कर रहा है तो A अकेला कितना दिन में करेगा 30 इंट वर्क 3 के हिसाब से काम करेगा तो 10 दिन लगेगा और B अकेला कितना दिन में काम करेगा 30 के हिसाब से एक यूनिट के हिसाब से काम करेगा, तो 30 दिन लगेगा, ठीक है, समझ में आ रहा है, हम efficiency को एक तो ऐसे भी निकाल सकते हैं, दूसरा जो तरीका हम इसे ऐसे भी निकाल सकते हैं, देखिएगा, समझ जिएगा बात को, एक किसी काम को कर सकता है, चार दिन, और बी करता है, बचे हुए काम को अठारा दिन, ठीक है, अगर एक छे दिन काम करता, तो बचे हुए काम को करता भी बारा दिन है, तो अकेला-केला कितना दिन में करेगा, तो आप ऐसे समझ सकते हैं, कि चार दिन तक एक काम किया, अब ए कर रहा छे दिन यानि दो दिन एक्स्ट्रा कर रहा एक काम तो दो दिन एक्स्ट्रा अगर एक कर देता है काम तो बी को कितना दिन कम काम करना पड़ता है छे दिन कम काम करना पड़ता है तो जितना काम ये बढ़ाया जितना काम ये ज्यादा किया उतना काम उधर कम करना वह debate दो दिन तक एक इफिसेंशी और ची दिन तक भी का एफिसेंशी यह धोनों भी बराबर होगा तो ए और बी काःकि एफ हैंसी क्या पता चलेगा त्रीजिस टूटू त्रीस्टूम करते हैं ज़लाइ नपते हैं जब कि तरफ चलिए फिर देखते हैं नेक्स्ट कॉस्चन है मेरा चौथा नमर का कॉस्चन है फॉर्थ कॉस्चन है A and B can complete a work in 30 days they start work together and after 23 days B left the work and whole work completed in 33 days find the time in which A alone can complete the work पिछला कॉस्चन में हमने क्या देखा था पिछला कॉस्चन में बचे हुए काम को भी करता था यहां पर देखिए क्या दिया हुआ कि A and B दोनों अगर मिल जाए तो काम को complete कर दे 30 दिनों में कितने दिनों में? 30 दिनों में ठीक है बुला किया कि A 23 दिन के बाद काम छोड़ देता है sorry B 23 दिन के बाद काम छोड़ देता है तो B ने कितना दिन काम किया? 23 दिन तक काम किया B छोड़ दिया काम B ने 23 देज तक काम किया और फिर काम इसने छोड़ दिया अब कह रहा है कि पूरा काम complete होने में इसको 33 देज लगते हैं पूरा काम complete होने में 33 देज लगते हैं ठीक है? तो find the time in which A alone can complete the work तो हम इसे यहाँ पे फिर से देख सकते हैं दो तरीका से निकाल सकते हैं दो तरीका क्या है? कि सबसे पहला तरीका आप efficiency निकालने का दो तरीका है उसको समझ लिजिए ठीक है? efficiency निकालने का एक तरीका तो एक तरीका rule 1 से अगर हम देखे कि 30 दिन तक A का काम करेगा तो 30 A 30 A और 30 दिन तक B भी काम करेगा तो 30 B जबकि 33 दिन तक A काम करेगा तो 33 A और 23 दिन तक B काम करेगा तो 23 B तो यहां भी काम खतम होगा और यहां भी काम खतम होगा यह बात आप समझ लिजिए तो 33 A में से अगर 30 A को मैनस कर दिया जाए तो 3A आएगा और 30B में से 23 को मैनस कर दिया जाए तो 7B आएगा तो A और B का efficiency हो जाएगा 7 is to 3 एक तो हम ऐसे भी efficiency निकाल सकते हैं दूसरा जो तरीका है वो यह है कि B 23 दिन के बाद काम छोड़ देता है तो आप सोचिए कि B ने अपना 7 दिन काम छोड़ा B ने अपना कितना दिन काम छोड़ा? 7 दिन काम छोड़ा तो हम बोलते हैं 7 दिन B ने काम छोड़ दिया और वही जो 7 दिन B काम छोड़ दिया उसी वज़़े से A को 30 दिन ना लगके 33 दिन लगा यानि 3 दिन जादा लगा तो हम बोल सकते हैं, तीन दिन तक A जादा लगाया, किसके वज़े से, साथ दिन तक B ने काम नहीं किया है, इस वज़े से, तो 3A is equal to 7B, और A और B का efficiency क्या आ जायरा है, 7 is to 3, तो यहां से भी हम निकाल सकते हैं, यहां से भी निकाल सकते हैं, फिर आगे question कहरा है, find a time in which A alone can complete the work, अब A का efficiency तो हमें पता चल चुका है, तो हम निकालते क्या है, total unit work, अब total unit work कैसे निकालेंगे, तो A प्लस B का efficiency टोटल मिल करके 10, 10 और 10, 10 unit से काम होगा 30 दिन तक, तो हम बोल सकते हैं, 30 गुना 10, अब A का efficiency है 7, एक efficiency है 7, तो डिवाइड कर देंगे 7 से, तो time आयागा, 300 by 7 days, 300 by 7 days, ये मेरा answer होगा, ठीक है, 300 plus by 7 days, अगर बीक पुष्टा की बीक कितना दिन में काम को complete कर सकता है, तो हम क्या करते, इस total unit work में, डिवाइड कर देते, बीके efficiency से, तो 30 गुना 10, यानि 300, 300 में 3 से डिवाइड करते, तो आता मेरा answer, 100 days, ठीक है, हाँ, तो दोनों ही पुछा था, एक कितना दिन में काम को complete कर सकता है, 300 by 7 days, एंड बीक कितना दिन में काम को complete कर सकता है, 100 days, 30 into 10 divided by 3, ठीक है, चलिए, उमीद करते हैं कि ये समझ में आ गया होगा आपको, बढ़ते हैं फिर next question की तरफ, next question है मेरा, 5th का, 5th था ना, ये था, हाँ, 5th question, अभी हमने 4th question को discuss किया है, ठीक है, तो चोथे question को discuss किया भी हम, 5th question के तरफ चलते हैं, a left the work, and work in completed, work in completed, work is completed in 26 days, question कह रहा है कि a और b दोनों मिल करके 24 दिन में काम को खत्म कर सकते हैं, ठीक है, a अकेला 2 3rd, टोटल यूनिट वर्क का जो 2 3rd होगा, उस 2 3rd वर्क को, a अकेला कितनी दिनों में कर सकता है, जबकि एक और भी clue क्या दिया हुआ है, कि if they start working together, after 20 days, a left the work, and work is completed in 26 days, बस बात समझ में आ गया, उसी से related है, आप देखिए, a और b दोनों मिल करके 24 दिन तक काम करता है, तो टोटल यूनिट वर्क तो निकलेगा, दोनों का efficiency जब पता चलेगा, उसको 24 से हम multiply कर देंगे, तो efficiency हम निकाल लेते है, a प्लस b 24 दिन में कर रहा है, ठीक है, 20 दिन के बाद a काम छोड़ दिया, तो a ने अपना कितना दिन का काम छोड़ा, चार दिन का, तो हम लिख देते है 4a, और पूरा काम complete हुआ 26 डेज में, इसका मतलब क्या हुआ कि दो दिन b को extra काम करना पड़ा, तो यानि 2b, तो 4a is equal to 2b, तो a और b का जो ratio है, वो क्या आ जा रहा है, 1 is to 2 का, efficiency का ratio आ गया, अब हम क्या कर लेते हैं, टोटल यूनिट वर्क निकाल लेते हैं, तो टोटल यूनिट वर्क निकालेंगे, तो 24 दिन में दोनों मिल के काम करता है, तो हम लिख देंगे, 1 प्लस 2 यानि 3 इन्टू 24, अब इसका 2 थर्ड काम करने में, ये अकेला कितने दिनों में कर सकता है, अब एक का efficiency तो आपको पता है, तो 2 थर्ड जब हम इसका निकालेंगे, तो टोटल यूनिट वर्क का 2 थर्ड, तो 2 बाई 3, 3 से 3 कट गया, अब देखिए, एक के हिसाब से अगर काम करेगा, तो एक के हिसाब से काम करेगा, तो एक से डिवाइड करना पड़ेगा, इस बात के ध्यान देना, इस बात के ध्यान देना, इन हाव मच टाइम अलोन कंप्लीट दो वर्क, देखिए, थोड़ा सा कोस्टन में चेंज किया है, और कुछ खास नहीं, ए प्लस बी किसी काम को 10 दिनों में कर सकते हैं, आप खुद सोचिए, कि ए प्लस बी हाफ वर्क करेगा, तो दस दिन से कम लगेगा कितना, पाँच दिन, हाफ लगेगा न, टाइम भी हाफ हो जाएगा, अगर हाफ WORK करेगा, तो, A ड्हाइ दिन तक काम किया, 2.5 डेस तक काम किया, और B सारे दिन, 3 दिन तक काम किया, 3.5 डेस तक काम किया, तो आधा work complete होता, ओके, they finish half work, in how much time A alone complete the work, A अकेला उस work को कितने दिनों में कर सकता, तो total unit work निकालेंगे, लेकिन total unit work तो 10 के हिसाब से चलेगा, हम अभी देख लेते हैं, आप ऐसा करिए कि A पांस दिन तक काम करता, B भी पांस दिन तक काम करता, तो half work होता, लेकिन A ने किया सिर्फ धाय दिन तक काम, तो कितने दिन तक का काम नहीं किया यहने, तो 2.5 देज तक काम नहीं किया यहने, और B को, B को भी करना पड़ता, कितना, B को करना पड़ता, 3.5 देज, 3.5 देज नहीं होना चाहिए, यहां पे, 8.5 देज होना चाहिए, ठीक है, 8.5 देज, तब त ठीक है अब देखते हैं तो यह आगया 5 और यह आगया 7 तो A और B का Efficiency का Ratio आया है 7 इस टू 5 टोटल यूनिट वर्क गिन लेते हैं हम लोग टोटल यूनिट वर्क गिनते हैं आप question पूछ रहा, in how much time A alone complete the work? तो A का efficiency है 7 और total unit work है 120 तो answer मेरा क्या आगया? 120 by 7 days और answer इसका हो गया 120 by 7 days ठीक है? तो यह session आपका खतम होता है उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे तरीका से आपको समझ में आया होगा मैं धिरे धिरे से बताता हूँ आपको और आप समझ ये concept को समझते जाईए अलग अलग तरह का question में आपके सामने लाऊँगा और exam का त्यारी waste होगा चाहे bank वाला हो, चाहे SSC वाला हो ये सब common chapter होता है ठीक है? अच्छा ये फिर मिलते हम लोग next session में